नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हो। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपकी जो क्वेरी है कि इनका स्वास्थ्य और आयु कैसा रहने वाला है, कब तक इनके जीवन में सुख आता रहेगा, सेवा बच्चों से प्राप्त होती रहेगी, या कब तक इनकी सांसें स्पष्ट रूप से चलती रहेगी, यानी बिना किसी रोग दोष या तकलीफ परेशानी के। तो यहाँ पर अगर jeewanrekha को हम देखें तो jeewanrekha इस जगह पर आकर के रुक रही है, लेकिन इसी के जस्ट पैरेलल में बहुत छोटी सी हल्की सी रेखा आगे की तरफ बढ़ गई है और ये भाग्य रेखा से जुड़ रही है। अब भाग्य रेखा से जुड़ने के कारण या अनदर रीजंस के कारण भी यहाँ पर फिश सिंबल के साइन का क्रिएशन हो चुका है। फिश सिंबल का साइन केतु पर होना व्यक्ति को अच्छी आयु, अच्छा स्वास्थ्य या मोक्ष मुक्ति निश्चित रूप से देता है। स्पिरिचुअलिटी से भी बहुत ज़्यादा ग्रोथ मिलती है और ऐसे जातकों में आध्यात्मिकता, धार्मिकता बहुत अच्छा देखने को मिलता है। साफ सुथरा मन, चित्त और अच्छी आत्मा का यह प्रतीक होता है। एक यह चिन्ह हो गया और दूसरा शनि के ऊपर त्रिशूल का चिन्ह हो गया। ये दोनों चिन्ह व्यक्ति की आयु को बढ़ाते हैं, स्वास्थ्य अच्छा करते हैं। जो ओल्ड एज यानी वृद्धावस्था होती है, वृद्धावस्था, उसको ये बहुत ज़्यादा ही क्लीन रखते हैं, यानी किसी तरह का बहुत ज़्यादा कष्ट, तकलीफ, परेशानी या कह सकते हैं दुख इस कंडीशन में नहीं रहता। तो ये तीन चार चीज़ों को सेटिस्फाइड कर रहा है। पहला तो ये कि ये हेल्थ को अच्छा दर्शा रहा है यहाँ पर कि इनका हेल्थ बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं होगा, थोड़े मो-, छोटे मोटे इश्यूज आ सकते हैं लेकिन मेजर प्रॉब्लम नहीं आएगा। और दूसरा कि यहाँ पर ये जो फिश सिंबल है और उसके जस्ट पैरेलल आपको एक साइन दिखाता, दिखाना चाहूँगा मैं, या लाइन, वो है यहाँ पर इस तरह की सपोर्टिव लाइन और शुक्र से आकर के कनेक्ट होने वाली अनदर लाइंस। ये जब इस तरह की भी लाइन होती है तो पार्टनर का भी सपोर्ट रहता है। तो इस कंडीशन में जो आयु है कहीं ना कहीं आराम से 68 तक की दिखाई दे रही है इनकी भी और, अ, जो है इनके पार्टनर की भी। तो आने वाले अभी से कम से कम 7 से 8 साल के अतिरिक्त किसी तरह की परेशानी या कष्ट नहीं है। जहाँ तक रहा कि सेवा कैसा मिलेगा, तो इनको सभी बच्चों से बहुत पर्याप्त मात्रा में सेवा मिल पाएगा, क्योंकि इनके गुरु के क्षेत्र पर आड़ी रेखा मौजूद है तो बच्चे बहुत लायक, संस्कारी या सफल, अ, जो है निकल पाते हैं। तो जब तक सभी बच्चों का करियर सेटल नहीं होता, शादी नहीं, नहीं हो जाती, जब तक उनकी जीवन में प्रसिद्धि, समृद्धि या इच्छाएं पूरी नहीं हो जाती, तब तक इनको जीना है। ये उसका भी निशानी है, क्योंकि ये कर्मों को दर्शाता है कि बच्चों को तरक्की करते हुए देख करके, देख करके ही ऐसे जातक अपने सांसों को त्यागते हैं। तो ये नॉर्मली 68 का एज इसलिए कहा गया क्योंकि ये कंफर्मेशन मेरे तरफ से है कि इस उम्र तक, अथवा मेरे तरफ से भी नहीं, ये तो ईश्वर के तरफ से है या हस्तरेखा शास्त्र के तरफ से है कि इस उम्र तक आपको किसी तरह का एक तरीके से तकलीफ परेशानी या छोटी मोटी तकलीफ़ों के बावजूद भी किसी तरह का बड़ा परेशानी नहीं आएगा। हो सकता है कि इससे भी ज़्यादा उम्र हो इनका भी और इनके पार्टनर का भी, तो ये चीज़ ईश्वर के हाथ में है। लेकिन अभी अगर प्रेजेंट कंडीशन में इसके रिगार्डिंग जजमेंट अगर हम करें तो ये दोनों जो साइन होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव माने जा, जाते हैं मोक्ष या मृत्यु के लिए या मुक्ति के लिए। और एक चीज़ को समझना ज़रूरी है कि मोक्ष, मृत्यु या मुक्ति, संपन्नता, ये सारी चीज़ें तभी हो पाती हैं जब व्यक्ति की सारी इच्छा मनोकामना सिद्ध या पूरी हो जाती है। इनके अंदर अगर एक भी इच्छा बची रहेगी तब तक ये फिश सिंबल इनको वो इच्छा पूरी करवाएगा ही निश्चित रूप से। तो इसीलिए जो गुरु के ऊपर आड़ी रेखाएं हैं वो इस बात को कंफर्मेशन देता है कि बच्चों का तरक्की तो होना बहुत कंफर्मली या हंड्रेड परसेंट इनके पाम में लिखा हुआ है। जहाँ तक आने वाले फ्यूचर में हेल्थ रिगार्डिंग प्रॉब्लम्स की बात करें तो हार्ट लाइन की तो स्थिति बिल्कुल क्लीन हो चुकी है और सैटर्न पे जैसे हम पॉजिटिव साइन देख रहे हैं, सूर्य के ऊपर भी एक प्रोमिनेंट स्क्वायर रेक्टेंगल जैसा साइन आ रहा है, तो ये भी पाचन तंत्र से रिलेटेड और पेट से सभी तरह से संबंधित सिक्योरिटी देना शुरू कर देता है हेल्थ के रिगार्डिंग। तो एक तो ये कॉम्बिनेशन और दूसरा शुक्र का डेवलप होना, तो संजीवनी का कारक होता है, तो लंबी आयु, अच्छा स्वास्थ्य या जीवन में तमाम तरह की सुख सुविधा, समृद्धि देख पाने में, भोग पाने में सक्षम होते हैं। इसी चीज़ का कंफर्मेशन ले लेते हैं इनके लेफ्ट पाम में। तो यहाँ पर हम ये देख सकते हैं कि इस उम्र में बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस आ गया, एकाएक बहुत ज़्यादा आ गया और ये समय इनके जीवन का तकरीबन 57 से लेकर के 61 के मिड का ही है। लेकिन इसके बाद में हम देखेंगे कि वापस से इनकी स्थिति सुधर गई, मतलब jeewanrekha की बहुत क्लीन हो गई। एक शाखा बाहर तो एक शाखा अंदर की तरफ झुक गया। अंदर की तरफ झुकने के कारण इसने आयु तो लंबी कर दिया, घरेलू चिंताएं भी घरेलू चिंताओं से मुक्ति दिला दिया, घरेलू सुख को बढ़ा दिया। लेकिन ये जो बायफोर का साइन आ रहा है दोनों ही हथेली में, ये यात्राओं को सौभाग्य दे देता है। तो तीर्थ इनका होना तय है दो साल के अतिरिक्त में। इधर भी शनि के ऊपर त्रिशूल का चिन्ह, तो जिनके कर्म अच्छे होते हैं, जिनको अनेकों माध्यम से लाभ मिल जाता है, बच्चे लायक जब निकलते हैं तो अलग-अलग तरह से सेवा देते हैं, तो भी त्रिशूल का चिन्ह यहाँ पर आता है। और ये अध्यात्म या धर्म से व्यक्ति को जोड़े रखता है हमेशा, और धर्म से ही सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। तो जहाँ की भी तीर्थ यात्रा करने का मन हो, सब कुछ कर पाने में ये सक्षम रहेंगे इस शनि पर्वत के शुभ प्रभाव के कारण और केतु पर इतना अच्छा चिन्ह होने के कारण। और सहयोगी रेखा हम देख सकते हैं जो साथ में ही चल रही है, तो ये पार्टनर की भी लाइन होती है। तो लेफ्ट पाम में तो देख सकते हैं कितनी प्रोमिनेंट है। तो इसीलिए आज निश्चिंत रहिए, बहुत बेहतरीन जीवन शैली और बहुत सुख यह भोग पाने में और सुख दे पाने में भी सक्षम रहेंगे। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों को उत्तर मिल गया हो। जहाँ तक एक बात यह है कि इनका जो गुरु का क्षेत्र है वो मजबूत है और गुरु से ही भाग्य रेखा या jeewanrekha जुड़ करके चल रही है। तो निरंतर भजन, कीर्तन, सत्संग सुनना या करना, या फिर गायत्री मंत्र करना अथवा भगवत गीता का पाठ करना, रामचरितमानस पढ़ना, कुछ भी आध्यात्मिक किताब पढ़ना या ये सारी चीज़ें सुनना, इनको और ज़्यादा जीवन में सुख, समृद्धि, तरक्की या कह सकते हैं तरक्की किस चीज़ में, इच्छा मनोकामनाओं की तरक्की में और जीवन शैली को सुधारने में मदद करेगा। और कभी भी अगर थोड़ा बहुत भी आपको लगता है कि हेल्थ डाउन जा रहा है, मॉरलिटी कम हो रही है, रोग प्रतिरोधक क्षमता में कहीं तकलीफ आ रही है, तो उस कंडीशन में आप महामृत्युंजय का जो मंत्र है वो उनको सुना सकते हैं या वो इनसे कहवा सकते हैं, तो उससे भी गुरु बहुत अच्छे रिजल्ट देंगे, क्योंकि गुरु पाम में सीधे शिव का रूप होते हैं और यहाँ से अगर भाग्य रेखा निकल रही है तो शिव की कृपा दृष्टि, आशीर्वाद या आराधना से बहुत सारी तकलीफ़ें, परेशानियाँ आनी भी हो तो भी छू नहीं पाती, क्योंकि शिव जो है mahakal है। तो ये चीज़, ये रेमेडी के तौर पे करना चाहें तो कर सकते हैं, अदरवाइज़ ऐसी मेजर कोई रेमेडी या प्रॉब्लम्स उसके रिगार्डिंग शो नहीं हो रही है, जो कि अपने आप में बहुत अच्छी बात है। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण जानकारी। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपके अंदर विराजमान ईश्वर को मेरा प्रणाम।